नमस्कार मित्रों, आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल के फ्रेश और एक नए वीडियो में। तो जो रविवार का दिन है ये भगवान सूर्य नारायण को समर्पित है। भगवान सूर्य नारायण जगत को प्रकाश देता है। ये जिस प्रकार दुनिया से अंधकार को समाप्त करता है, ठीक उसी प्रकार हमारे जीवन में चल रहे परेशानी है, समस्या है, रुकावट है, जो अंधकार है उसे दूर करने का काम करता है। भगवान सूर्य सूर्य नारायण को प्रकाश का देवता कहा जाता है। ये जिस प्रकार सृष्टि में प्रकाश लाने का काम करते हैं, सृष्टि को प्रकाश से भरता है, ठीक उसी प्रकार हमारे जीवन को भी ये प्रकाश से भरता है। तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा रविवार के दिन तीन चीज के दान के बारे में, साथ ही साथ कुछ ऐसे चीज हैं जिसे ला करके अगर आप अपने घर में रखते हैं तो यकीनन माने आपके दिन दुगनी रात चौगुनी प्रगति होगा। आप जहां भी जाइए आपको तरक्की मिलेगा, धन वैभव से आप परिपूर्ण बन जाएंगे, आपके जीवन में चले परेशानी दूर हो जाएंगे। और हाँ, अगर आपको अचानक धन चाहिए तो यह वीडियो अवश्य देखना। इस आज मैं आप लोगों को जो वीडियो में उपाय बताऊंगा इससे आपको अचानक से धन की प्राप्ति होगा। वो धन की प्राप्ति आपके किस्मत के ऊपर निर्भर कर सकते हैं। हो सकता है कि आपको रास्ते में दो से आठ करोड़ रुपए की फायदा हो जाए, गिरा हुआ आपको पैसा मिल जाए। हमने एक व्यक्ति को यह उपाय बताया तो उस व्यक्ति को कम से कम ज्यादा नहीं तो पचास लाख की लॉटरी लगे। जी हाँ, और एक व्यक्ति को हमने ये उपाय बताया तो इस उपाय से उन्हें पुत्र की प्राप्ति हुआ, उन्हें गिरा हुआ पैसा मिला और उनके जो दाम्पत्य जीवन में परेशानी आ रही थी वह परेशानी समाप्त हो गई। तो आइए जानते हैं रविवार के दिन किए जाने वाले उपाय। अगर आपके जीवन में कोई परेशानी चरित, कष्ट चरित, कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। ऑनलाइन आने पर हमारे द्वारा या हमारे टीम के द्वारा बिल्कुल ही आपकी मदद की जाएगी। तो रविवार के दिन आपको कौन सी उपाय करना चाहिए जिससे आपके अध्यात्म उन्नति हो? तो पहला है, हमारे शास्त्रों में ऐसा माना जाता है कि रविवार के दिन गेहूं और गुड़, गेहूं और गुड़ ये दोनों दोनों चीजों को लाल कपड़े में बांध करके किसी योग्य व्यक्ति को दान करने से, किसी योग्य ब्राह्मण को दान करने से गुप्त धन की प्राप्ति होता है। गुप्त धन हो सकता है आपको करोड़ों रुपए भी मिल जाए, अरबों रुपए भी मिल जाए। गुप्त धन जो है आपके पूर्व समय में किए गए दान के ऊपर निर्भर करता है। तो जितना ज्यादा पूर्व समय में दान किए होंगे उतना ही बढ़ करके आपको उनका हजार गुना बढ़ करके आपको प्राप्त होगा। तो इस उपाय से गुप्त धन की प्राप्ति होता है। चाहे आपको एक रुपए क्यों ना मिले, लेकिन निश्चित रूप से इस उपाय को करने के बाद आपको गुप्त धन मिलेंगे। अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो हो सकता है करोड़ों रुपए की भी आपको फायदा हो जाए। दूसरा है पीली सरसों का दान। कोई भी व्यक्ति रविवार के दिन पीली सरसों का दान करते हैं तो इससे व्यक्ति की दरिद्रता समाप्त होता है, जीवन की अंधकार मिटता है, परेशानी है, तकलीफ है, वो भी समाप्त होता है। तीसरे क्रम पे आते हैं अन्नदान। अन्नदान को सर्वश्रेष्ठ दान कहा जाता है। अन्नदान करने से भगवान सूर्य नारायण की कृपा से आपकी गरीबी मिट जाएंगे, माँ लक्ष्मी के आपके घर में आगमन होगा।
इसके बाद मित्रों रविवार के दिन केले का जड़ ला करके घर में पीली कपड़े में बांध करके, जो पीला कलर के कपड़े इसमें बांध करके रखा जाए पूजा कमरा में या फिर जहाँ पे पूजन होता है या फिर धन पेटी में, तो कभी भी धन नहीं खंगता। हल्दी का जड़ भी घर में ला करके जो है रविवार के दिन स्थापित कर सकते हैं, इससे भी हमारे घर में अन्न धन की बढ़ोतरी होता है। तो आशा करता हूं कि रविवार के दिन किए जाने वाले छोटे छोटे उपाय आपके जीवन में कल्याणकारी साबित जरूर होंगे, मंगलमय साबित जरूर होंगे। धन्यवाद, नमस्कार।